राधे राधे दोस्तों, मैं प्रवीण कुमार, आज आपका दोस्त फिर से एक बार आपके लिए एक औषधि पौधा लाया हूँ। ये देख लीजिए, ये देखिए, इसके फल अभी कच्ची अवस्था में है। ये इसके प्यारे प्यारे पुष्प लगे हैं, गुलाबी गुलाबी। ये इसके फल, ये देखिए, ये पकने के बाद काले हो जाते हैं। इसकी पत्तियाँ देख लीजिए, ये देखिए, ये बड़ी पत्ती है, ये छोटी पत्तियाँ, ये कोमल पत्तियाँ, देखिए ये सब पत्तियाँ लगी हुई हैं। गिलोय की पत्तियों से मिलती हुई होती है। अक्सर आदमी जो है गिलोय उसमें फ़र्क नहीं कर पाता, इसके फूलों से इसके फ़र्क। ये देखिए फूल लगाए इसके, इसमें काला फल लगता है, उसमें गिलोय में लाल फल लगता है। इसको हम लोग poi plant कहते हैं, पोई, पोई का साग जैसे बनाया था, पोई, पोई का पौधा। ये देखिए पूरा, ये जंगली पोई है दोस्तों। आजकल हाइब्रिड आ गई, वो जो है गमले में लगा लो, ये बिल्कुल जंगली है। बीज डाल दिया तो पूरा एकदम देखिए, पुराना घर है वहाँ पे जो है डाल दिया तो जो है ये पूरा छैल गई, पूरा एकदम ऊपर तक गई हुई है। देखिए पूरी एकदम पोई लगी हुई, पोई जंगली पोई है दोस्तों। ये ये पालक से भी, क्योंकि ये प्योर ऑर्गेनिक होती है, एक तो जंगल में उगती है ना, इसमें कोई कीटनाशक का प्रयोग किया जाता ना कुछ, अपने आप छैल जाती है। इसलिए पा, ये पालक से भी दस गुना लाभकारी है। ये आयरन इसमें प्रचुर मात्रा में होता है। इसी हाइब्रिड आजकल बना दी लाल पोई और पता नहीं क्या क्या, ये एकदम जंगली पोई दोस्तों, पहचान कर लीजिए। गिलोय से पत्तियां मिलती हुई होती हैं, लेकिन इसकी ये तना होता है, देखिए ये अलग टाइप का होता है। गिलोय में मोटा तना हो जाएगा, इसमें पूरा तना एक हरा होगा, उसके ऊपर वो गिलोय के ऊपर वो निकल आता है। देखिए उसी तना बिल्कुल पहचान कर लीजिए दोस्तों, बढ़िया। ये देखिए पूरे तने हरे होते हैं। गिलोय का तना अलग टाइप का होता है, पत्तियाँ कुछ बहुत मिलती हैं जो, लेकिन गिलोय जो पहचान कर लेंगे वो देख लीजिए, तना से पहचान कर लीजिए आप। फूल ये देख लीजिए, फल ये देखिए अभी कच्ची अवस्था में है, जब पक जाएंगे तो काले हो जाएंगे। अब दोस्तों आपने पहचान कर ली होगी, ये देखिए पूरा लगा हुआ है। अब मैं आपको इसके कुछ फ़ायदे बताऊँ। तो इसको साग बना खाया जाता है, आलू के साथ भुजिया करके भी इसको सब्जी बना सकते हैं, इसके पकौड़े भी बना सकते हैं। जैसे पालक का उपयोग कर सकते हो, जिस तरीके से पालक बनाई जा, जितनी विधियों से पालक की सब्जी बनाई जा सकती है उतनी विधियों से इसकी भी सब्जी बनाई जा सकती है। ये बहुत ही गुणकारी पौधा है दोस्तों, पालक से भी हम समझ लीजिए दस गुना लाभकारी है ये। इसका जो है एक आध उपयोग मैं आपको बताऊं, जैसे पैरों में फट, पैर की एड़ियों में फट जाती हैं तो जैसे बीमारी कहते हैं उसको, बीमारी या पाददारी, मतलब पाद में दरारें आ जाती हैं पैर में, पाददारी, उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। इसके पत्तों का जो है रस निकाल लें, ये पत्ते हैं इसका रस निकाल लें और रस को उस पर लगाएं तो उससे जो है वो बीमारी की समस्या जो है धीमे धीमे सॉल्व हो जाएगी। इसका और प्रयोग क्या कर लें, पूरा पंचांग ले लें और जो है नीम की छाल ले लें, नीम के ऊपर निकलती वो ले लें और सरसों ले लें, सौ सौ ग्राम वो ले लें और या दो दो सौ ग्राम ये इनका पंचांग और नीम की छाल दो दो सौ ग्राम और सौ ग्राम सरसों ले लें, खड़ी सरसों। उसको आराम से सुखा लें, जल जला लें, राख बना लें। राख को जो है तेल में पका लें, उस तेल को जो है मुलायम टाइप का बना लें, उसको जो हम दरारों में लगाएँ दरारें ठीक हो जाएंगी। पहचान कर लीजिए दोस्तों। इसका साग बना खाएँ, इसकी सूखी सब्जी बना खाएँ, इसकी पकौड़ी बना खाएँ, तो उससे जो है कैल्शियम आयरन सब होता है इसमें, तो उससे जो है शरीर को पुष्टता पुष्टता प्रदान करेगा। अब इन सब चीज़ों को हम लोग भूल गए हैं, हर चीज़ हाइब्रिड होती जा रही है। अपने देसी जिस दे, जिस देश का बीज ख़त्म हो जाता है और जिस देश का इतिहास ख़त्म हो जाता है, देश ख़त्म हो जाता है। अपने यहाँ इतिहास तो मान लो क्या बताया जाए, अब बीज सब ख़त्म हो गए, सब हाइब्रिड पैदावार बढ़ाई जा रही है, उनके औषधीय गुण कम होते जा रहे हैं। सब में कीटनाशक यूरिया से उगाए जाते हैं, वो भी बीमारी पैदा करते हैं। पहचान लें दोस्तों और इसका उपयोग करें, अपने घरों में लगाएं देसी और बढ़िया इसका उपयोग करें, खाएं। इसके साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।